आज हम जानेंगे अश्वगंधा के बारे में अश्वगंधा आयूर्विदिक चिकित्सा में सबसे शक्तिशाली जड़ी, बूटियों में से एक है और तनाव, चिन्ता, ठकान और नींद की कमी से ग्रसित व्यक्तियों के इलाज में प्रयोग की जाती है संस्कृत में अश्वगंधा का मतलब घोड़े की गंध होता है जो यह इंगित करता है कि यह जड़ी, बूटी एक घोड़े के समान ताकत वशक्ति प्रदान करती है अश्वगंधा एक अडॉप्टोजन है जो किसी तनाव के विरुद्ध शरीर की प्रतिक्रिया को नियमित करता है अश्वगंधा शरीर को दोनों बाहरी दबाव जैसे प्रदूशित पर्यावरन वव विशैले पदार्थों के दुश प्रभाव और आंतरिक तनाव जैसे चिंता वव अनिद्रा को सहने में सक्षम बनाता है अश्वगंधा एक ही समय में शरीर को उरजावान बनाने और तनाव मुक्त करने की अपनी दोहरी क्षमता के लिए जाना जाता है यह शरीर को दिन भर उरजावान रहने के साथ साथ रात में गहरी नींद लेने के लिए सक्षम बनाता है यह तंत्र का तंत्र को शांत करता है वह अनिद्रा और तनाव को दूर करता है आयुर्वेद में अश्वगंधा को दूरबलता में ताकत देने और उर्जा वह स्टामिना बढ़ाने के लिए जाना जाता है सदियों से इसे एक बोडी टॉनिक के रूप में इस्तेमाल किया गया है और यह शारीरिक मजबूती बढ़ाता है अश्वगंधा कामोत तेजक भी है और यह पुरुषों में टेस्टोस्टेरोन के स्तर में व्रिद्धी कर उनकी यौन क्षमता में सुधार लाता है